Hello each and everyone, welcome back again to RajRomeoGaming. So जैसे कि आप लोग जानते हो, होयोवर्स ने Drif Marketing कर दी है 4.1 banner की। तो यहाँ पर देख सकते हो इस बार होयोवर्स ने दो कैरेक्टर फिर से रिवील कर दिए गए हैं, रिलीज कर दिया गया है और दोनों के दोनों 5 स्टार कैरेक्टर है, जिसमें से एक है हमारा क्रायो जिसका नाम है Wriothesley, I think, पता नहीं भाई मैंने सही नाम लिया क्या नहीं, नीचे कमेंट मेरे को हिंदी में करके बता देना भाई, बहुत हार्ड नाम होता है, इनको थोड़ा टाइम लगेगा समझने में। और सेकंड हमारा कैरेक्टर है हाइड्रो कैरेक्टर जिसका नाम है वे Neuvillette, Neuvillette, Neuvillette जो भी है पता चलेगा स्टोरी वोरी में एक्चुअली इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं वो हमको बाद में पता चलेगा। सो, एक कैरेक्टर हमारा हाइड्रो है और एक कैरेक्टर हमारा क्रायो है। तो जैसे कि आपको पता है दोनों के दोनों 5 स्टार कैरेक्टर है और दोनों ही काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं। और इसके बारे में तो हमको इतना पता है कि ये I think ये इसके इधर हाथ कड़ी है भाई, पुलिस वुलिस तो नहीं है ये। शायद हमको ट्रेलर में दिखाया गया था, मेरे को जहाँ तक के याद है इस दोनों को हमको ट्रेलर में बताया गया था। और 4.1 में Drif Marketing इसकी हो गई, 4.1 में ये दोनों कैरेक्टर आ रहे हैं। अब फेज़ 1 और फेज़ 2 में कौन से आ रहे हैं वो तो मैंने लीक अभी तक के देखा नहीं है। रही बात इसकी वेपन की, तो वेपन जय तक के पहले रूमर थे कि ये शायद कैटलिस्ट होगा, ठीक है, बट अभी कुछ कुछ लोग कह रहे हैं कि ये क्लेमोर भी हो सकता है। अब मुझे तो कंफर्म पता नहीं क्योंकि होयोवर्स ने अभी तक के कंफर्म नहीं किया है। आपको क्या लगता है ये कैटलिस्ट है या फिर क्लेमोर है, आप नीचे कमेंट कर सकते हो। और जहाँ तक कि मेरे को सुनने में आया है कि काफ़ी लोग जब मैं लाइव था तब कह रहे थे कि ये एक स्टैंडर्ड कैरेक्टर हो सकता है, जैसे तिग्नारी और दिया आने के बाद स्टैंडर्ड में आ गए थे, वैसे एक स्टैंडर्ड कैरेक्टर हो सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो होयोवर्स हमको जो है 4.1 के लाइव Stream में बता देगा। सो मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर ये स्टैंडर्ड बैनर पे आता है इन फ्यूचर तो गाइस इसे बिल्कुल मत पुल करना आप लोग इवेंट बैनर में, ठीक है। आपको स्टैंडर्ड बैनर से कभी ना कभी मिल जाएगा। ये बताने का मकसद मुझे यही है कि काफ़ी लोग जो है स्टैंडर्ड बैनर पे आने के बावजूद जो है पुल कर लेते हैं, तो इसको पुल मत करना, ये आपको कभी ना कभी मिल ही जाएगा। जैसे दया तिग्नारी आपको होगा किसी ना किसी के पास। बट अगर आपको लगता है कि मेरी किस्मत बहुत ख़राब है और मैं इसे पुल नहीं कर सकता, यार मेरे को कब मिलेगी, मैं वेट नहीं कर सकता, मेरे को अभी इसके साथ खेलना है, तो या ऑफकोर्स आप खेल सकते हो। नेक्स्ट हमारा जो कैरेक्टर है ये एक हाइड्रो कैरेक्टर है जैसे कि आपको पता है, और ये थोड़ा रॉयल टाइप का लग रहा है। और यहाँ तक कि इसकी भी बात करें तो ये भी एक कैटलिस्ट है, बट ये शायद रेडन और शिंचू, रेडन और चाइल्ड की तरह होगा शायद। एलिमेंटल स्किल और एलिमेंटल बर्स्ट में शायद अपना ये जो हथियार है जो लेकर घूम रहा है, छड़ी या फिर स्वॉर्ड कुछ भी लेकर शायद आ सकता है, ऐसा मैंने सुना है, रूमर है, अभी परफेक्ट पता नहीं है, तो शायद ऐसा हो सकता है। अगर आपको कुछ पता होगा तो नॉलेज नीचे कमेंट कर सकते हो। तो या एज अ पर्सनैलिटी दिखने में तो ये एक रॉयल जैसा लग रहा है, आपने देखा ही था, तो बहुत ही प्यारा है। न्यू कैरेक्टर्स आने वाले हैं, तो पुलिंग की बात करूं और कोई अगर वेट करने का अगर क्वेश्चन होगा कि भाई क्या मैं फिर इसे पुल करूं, तो देखो 4.2 में हाइड्रो आर्कॉन आ रही है, तो मेरे हिसाब से आपको आर्कॉन के लिए ही जाने वाला जाना चाहिए। इन दोनों का भी नए नए कैरेक्टर है, आप स्किप कर सकते हो। अर्ली और मिड प्लेयर्स तो बिल्कुल भी इन पे पुल मत करो अभी, अगर हो सके तो हाइड्रो आर्कॉन पे पुल कर सकते हो, लेकिन इस पे पुल करने की मत सोचना, या आने वाले समय में हमको पता चलेगा कि किस तरह का कैरेक्टर होता है। अगर एकदम बैडैश कैरेक्टर होता है तो ज़रूर आप पुल कर सकते हो। और बाकी ये मेन न्यू कैरेक्टर जो होते हैं वो एंड गेम प्लेयर्स के लिए होते हैं, ताकि वो गेम को छोड़ के ना जाए। होयोवर्स का तो आई थिंक यही मोटिव होता है कि न्यू प्लेट नए कैरेक्टर चिपका देते हैं इनको, ये लोग फिर नए कैरेक्टर को बिल्ड करने में लग जाएंगे, फिर हम दूसरा कैरेक्टर ला लेंगे, फिर उस कैरेक्टर को बिल्ड करने में हमारा गेम चलते रहेगा। तो आई थिंक यही सोच है इन लोगों की। तो अर्ली प्लेयर्स और मिड प्लेयर्स के लिए कोई ये नहीं है, अगर वो गेम को सिर्फ एंजॉयमेंट के लिए खेलते हैं तो खेल सकते हैं। बाकी हाइड्रो आर्कॉन मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर होगी और हाइड्रो आर्कॉन के बारे में हमें 4.2 में पता चलेगा। सो गाइस आप अपना राय बता सकते हो, आप किसको पुल करने की सोच रहे हो, हाइड्रो आर्कॉन के लिए जाओगे या इनमें से किसी कैरेक्टर पे पुल करोगे, आप नीचे कमेंट डाउन कर सकते हो। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होंगी, और वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर।